नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम अपना इकाई दो हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ रहे हैं और इसमें हमने कृष्ण काव्य को लगभग कंप्लीट कर लिया है। आज हम इसका नौवां पाठ करेंगे, देखिए, जिसमें हम Bhaktikalin darbari kavya के बारे में discuss करेंगे। हालांकि इसके अलावा बहुत सारी, जैसे वीर काव्य हो गया आपका, प्रबंध चरित काव्य हो गया, इस तरीके की रचनाएं, इस तरीके की प्रवृत्तियां भी भक्तिकाल में मिलती हैं, लेकिन अधिकतर जो प्रमुखता से यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो आपका भक्तिकालीन जो अकबर के दरबार का काव्य है वो बहुत प्रमुख है, इसलिए आज हम उसके बारे में discuss करेंगे। तो इससे पहले देखिए हमने कृष्ण भक्ति, आपका राम भक्ति, सूफी प्रेमाख्यानक और निर्गुण भक्ति के बारे में पढ़ लिया है। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके उन्हें भी चेक कर सकते हैं। इकाई दो के नाम से हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो आज हम पढ़ेंगे देखिए Bhaktikalin darbari kavya. तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और जान लेते हैं Bhaktikalin darbari kavya के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम बात करें देखिए भक्तिकाल की, भक्तिकाल की जो समय सीमा मानी जाती है ये कब से कब तक मानी जाती थी? तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ विक्रमी संवत के आसपास तक ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इसको माना है। और इसके अंतर्गत देखिए भक्तिकाल को भी उन्होंने आगे चार भागों में बांट दिया, ठीक है। जैसे आपका निर्गुण सगुण हो गया, उसमें आप देखते हैं पहले सगुण में राम काव्य और कृष्ण काव्य आ जाता है, जबकि निर्गुण में आपका ज्ञान मार्गी और प्रेम मार्गी दो शाखाएं आ जाती है। इस तरीके से चार भागों में उन्होंने विभक्त किया था। मेनली जो भक्ति काल में देखिए क्या हुआ, प्रमुख जो रचनाएं रची गई वो ईश्वर वंदना से रिलेटेड ही थी या भक्ति से रिलेटेड ही थी, लेकिन इसके अलावा भी कुछ एक प्रवृत्तियां जो भक्तिकालीन काव्य था उसमें देखने को मिलती हैं। क्योंकि प्रारंभ में हम देखते हैं कि जो आदिकाल में हमने पढ़ा था वहाँ पर बहुत सारी रचनाएं किस तरीके की रची गई थी, जैसे आपकी वीरता परक थी, प्रबंध चरित्र थे, है ना, नीति परक थी, इस तरीके की रचनाएं प्रारंभ में रची गई थी। और आगे जो भक्तिकाल में भी कुछ एक रचनाएं ऐसी रची जा रही है, क्योंकि कोई भी रचनाकार एकदम से या कोई भी रचना की जो विशेषता है वो एकदम से ख़त्म नहीं होती है। तो इस तरीके की रचनाएं कहाँ पर जो हमारे भक्ति काल में भी रची जाने लगी थी। तो देखिए मेनली ये चीज़ क्या बता रहे हैं यहाँ कि भक्तिकाल में निर्गुण सगुण भक्ति की प्रमुख प्रवृत्तियों के अलावा कुछ गौण काव्य प्रवृत्तियां भी लक्षित होती हैं और जिनका उल्लेख ये कहते हैं कि साहित्य के इतिहास में आवश्यक हैं। और वो प्रवृत्तियां कौन-कौन सी हैं, सबसे पहले इसमें देखिए वीर काव्य। तो यूं तो आपका जो भक्तिकाल है देखिए उसमें कुछ ना कुछ रचनाओं में, जैसे आपका रामचरितमानस हो गया या रामचंद्रिका हो गया, इसमें राम के वीरता का वर्णन तो किया गया है, लेकिन ज़्यादातर जो तवज्जो किस चीज़ को दी गई है, दूसरी चीज़ों को दी गई है, जैसे मर्यादा पुरुषोत्तम वो राम हैं, ठीक है, उन चीज़ों को तवज्जो दी गई या भक्ति परक जो विशेषताएं हैं उनको ज़्यादा महत्व दिया गया है। तो इसके आधार पर जो वीरता परक जो रचनाएं हैं वो यहाँ पर कम रची गई हैं।
लेकिन फिर भी एक तरीके से इनको हम नकार नहीं सकते कि भक्तिकाल में इस तरीके की काव्यकृतियाँ भी रची गई हैं, जिसमें प्रमुखता से जो नाम लिया जाता है देखिए यह है आपका नल्ला सिंह द्वारा रचित विजयपाल रासो। तो हम देखते हैं कि जो आदिकालीन रासो साहित्य में हमने पढ़ा था देखिए वहाँ पर हमने देखा कि जितने भी रासो साहित्य हमने पढ़े, विजयपाल रासो, सॉरी जैसे पृथ्वीराज रासो हो गया, खुमान रासो हो गया, और उन सब में हमने देखा कि वीरता की झलक देखने को मिलती है। और यही चीज़ यहाँ पर भी हम देखते हैं कि इसमें भक्तिकाल में जो विजयपाल रासो की रचना की गई है, है ना, वीरतापरक ग्रंथों में इसको माना जाता है। इसके अलावा देखिए श्रीधर कृत रणमल छंद, ये भी डिंगल में ऐतिहासिक एक चरित काव्य ग्रंथ माना जाता है और ये पहला ग्रंथ माना जाता है वीर काव्य का भक्तिकालीन। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं कुछ एक जो वीर काव्य के अंतर्गत आपको पूछे जा सकते हैं, इसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी रखना ज़रूरी है। क्लियर है दोस्तों। उसके बाद है देखिए दूसरा जो आपका है वो है प्रबंध चरित काव्य। तो देखिए प्रबंध चरित काव्य में जो चरित काव्य से हम क्या समझते हैं, देखिए चरित का मतलब होता है किसी के चरित्र का बखान करना एक तरीके से, है ना, जानना। तो भक्ति काल में देखिए जो चरित काव्य, जो प्रबंध चरित काव्य के लिए किसको जाना जाता है प्रमुखता से, तो ये जान, जाना जाता है देखिए सुधारू अग्रवाल, ये हैं। और इसके अलावा शालिभद्र सूरी हो गया, गौतम रासकार हो गए, और जाखू मणियार, देवप्रभ और पद्मनाभ, ये कुछ एक नाम हैं जो प्रबंध चरित काव्य रच रहे थे भक्ति काल में। ठीक है, तो इनमें से जो प्रमुख नाम है देखिए जो मैंने आपको बताया, जैसे शालिभद्र सूरी ने पंच पांडव चरित्र रास लिखा है। जो चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ आप चाहें तो इनको अपनी कॉपी में नोट डाउन कर सकते हैं, हालांकि उतने ये महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन कई बार परीक्षा में इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि भक्तिकालीन जो प्रबंधात्मक चरित काव्य या चरित काव्य के जो लेखक हैं वो कौन हैं, है ना, या कौन से किस रचनाकार ने प्रबंधात्मक चरित काव्य लिखा है या वीर काव्य किसने लिखा है, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो प्रबंधात्मक चरित काव्य में सबसे पहला नाम मैंने शालिभद्र सूरी का बताया, सुधारू अग्रवाल का बताया। तो सुधारू अग्रवाल ने जो प्रमुख रचना लिखी है देखिए प्रद्युम्न चरित्र, तो जिसमें प्रद्युम्न कौन थे, कृष्ण के पुत्र थे, उनका चरित्र उन्होंने वर्णित किया हुआ है सुधारू अग्रवाल। ठीक है, ये आपने नाम रखना है याद। और इसकी रचना देखिए कब है, तेरह सौ चौवन ईस्वी के आसपास। तो आगे देखिए ये इसके अलावा जो दूसरे रचनाकार हुए हैं शालिभद्र सूरी, इनकी जो रचना है देखिए, इनकी जो ग्रंथ है पंच पांडव चरित्र रास। ठीक है, जाखू मणियार का है देखिए हरिचंद पुराण, कुमारपाल रासो ये देवप्रभ का है। और जो पद्मनाभ है देखिए उनका था जो प्रमुख रचना ये थी कान्हड़ देव प्रबंध। तो ये चीज़ें हैं, कुछ एक रचनाएं हैं इनकी, ये आपको याद रखनी है। इसके अलावा जो नीति काव्य है देखिए, नीति काव्य में जो नाम आता है, नीति काव्य के जो रचनाकार हैं, ठीक है, इसमें आपका छीहल है, देवीदास है, जमाल है और ठाकुर सिंह है। तो ये कुछ एक नाम है जो नीति काव्य के अंतर्गत आते हैं। अकबरी जो दरबार का काव्य है, अकबरी दरबार के काव्य में जो प्रमुखता से नाम लिया जाता है वो किसका है? वो आपकी रहीम, जो अब्दुल रहीम खान खाना जिनका पूरा नाम है, उनका नाम लिया जाता है। गंग है, टोडरमल है, तानसेन है। तो ये जो लोग भी आते हैं, जितने भी कवि आते हैं, ये सब के सब किसमें आएंगे? आपका अकबरी दरबारी काव्य में आएंगे। इसके अलावा जो रीति काव्य है, देखिए रीति काव्य में जो भक्तिकाल के अंतर्गत जो रीति काव्य आता है उसमें आपका प्रमुखता से नाम किसका लिया जाएगा? यह आपके कृपाराम जी का। ठीक है, तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण नाम है इन अलग अलग भक्तिकालीन चरित काव्यों या प्रबंध काव्यों या वीर काव्यों में जो जो चीज़ें हैं जो ज़रूरी थी, और ये परीक्षा में हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए कि किसका संबंध किससे है। तो जो चीज़ें मैंने आपको बताई वो आपने सिंपली थोड़ा थोड़ा इनको याद कर लेना है। चलिए अब हम मेन टॉपिक के ऊपर आ जाते हैं कि आज का जो हमारा मेन विषय है वो है अकबरी दरबार का काव्य। ये तो मैंने वीर काव्य, चरित काव्य या फिर आपका नीति काव्य, इनके बारे में थोड़ी थोड़ी चीज़ें आपको बता दी। ये इतना ही पूछा जाएगा। यहाँ से प्रमुखता से जो चीज़ पूछी जाती है वो आपका अकबरी दरबारी काव्य ही प्रमुख है, इसको हमने ज़्यादा फोकस करना है। देखिए, सम्राट अकबर को हिंदी भाषा से अनुराग था। उनके दरबार में न केवल हिंदी कवियों का सम्मान होता था, बल्कि सम्राट स्वयं भी हिंदी और फारसी में काव्य रचना करते थे। तो देखिए, ये एक अलग घटना मानी जाती है हिंदी साहित्य में या भक्तिकाल में कि जो आपके मुगल सम्राट थे अकबर, ठीक है, उन्होंने हिंदी भाषा को क्या है एक तरीके से सम्मान दिया है ना। और देखते हैं आप इनके दरबार में क्या है, हिंदी जो कवि थे उनका विशेष सम्मान होता था और ये स्वयं भी क्या करते थे, हिंदी या फारसी में रचनाएं रचते थे। देखिए, जो प्रमुख अकबरी दरबार के कवियों में नाम आते हैं ये मैंने आपको पहले भी बता दिए, रहीम, गंग, तानसेन, टोडरमल इत्यादि। तो ये जो महत्वपूर्ण नाम हैं ये यहाँ पर आते हैं। इसके अलावा देखिए, मैंने एक चीज़ पहले आपको बताई थी, शायद अगर आपने उस दिन अच्छे से ध्यान दिया होगा तो आपको याद होगा कि चतुर्भुज दास नाम से दो व्यक्ति हुए हैं, और जिसमें से मैंने बताया था कि जो महत्वपूर्ण रचना थी, देखिए द्वादश यश, वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने मानी है कि वो वही चतुर्दास चतुर्भुज दास हैं जो अच्छापी कवि हैं। लेकिन डॉक्टर नगेंद्र ये कहते हैं कि जो चतुर्भुज दास हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं, अकबरी दरबार काव्य के अंतर्गत वो आते हैं। ठीक है, तो उन्होंने इसकी रचना जो द्वादश यश है 1503 में जो लिखी गई थी उसको इन्होंने किस में रखा है, अकबरी दरबार की दरबारी काव्य के अंतर्गत माना है। तो वहाँ पर मैंने आपको ये चीज़ थोड़ी सी हल्की सी बता दी थी कि इन्होंने इसको स्थान वहाँ पर नहीं दिया है, तो यहाँ पर इन्होंने माना है कि ये अकबरी दरबारी कवियों में शामिल थे। ठीक है, तो ये तो हो गए प्रमुख नाम रहीम, गंग, तानसेन, टोडरमल इत्यादि। अब हम देख लेते हैं इसके बाद कि अकबरी दरबारी जो काव्य में प्रमुख माना जाता है जो नाम है रहीम, और रहीम के ऊपर ही हम पूरा का पूरा ये लेक्चर अब रखने जा रहे हैं। इसके बाद हम अगले लेक्चर में देखेंगे जितने भी आपके जो दूसरे कवि छूट जाते हैं हमारे, जैसे आपके गंग हो गए, बनारसी दास जी हो गए, है ना, सेनापति हो गए और कृपाराम जी हो गए, इनको हम आगे वाले लेक्चर में पूरा कवरअप कर लेंगे। और हमारा जो कृष्ण काव्य है, हमारा जो भक्ति काल कालीन काव्य है, इसको हम यहीं पर संपन्न करेंगे और हम रीति काव्य की ओर प्रस्थान कर देंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें रहीम की, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि अगर आप चाहते हैं कि आप जो भी लेक्चर में अभी यहाँ पर डिलीवर कर रहा हूँ इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनते हैं आप इसका क्विज़ के ज़रिए भी आप रिकलेक्ट कर सकते हैं चीज़ों को। और ये हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में इसके प्रश्न जितने भी यहाँ से बनते हैं उनको लेकर आते हैं। आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। तो चलिए अब पढ़ लेते हैं रहीम को। देखिए Rahim ka pura nam kya hai? अब्दुर रहीम खान खाना। तो यहाँ पर ना कट हो गया है, उसको आप लिख दीजिएगा। यहाँ पर देखिए कई जगह आपको मिलेगा अब्दुल रहीम खान खाना, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक में आपको इस तरीके से लिखा हुआ मिलेगा अब्दुल रहीम खान खाना। ठीक है, तो ये इनका पूरा नाम है। अगर इनके जन्म की बात करें देखिए तो 17 दिसंबर 1556 में लाहौर में इनका जन्म हुआ था और मृत्यु इनकी कब हुई थी? 1627 में इनकी मृत्यु मानी जाती है। और अगर आप देखेंगे जो डॉक्टर नगेंद्र का हिंदी साहित्य का इतिहास है तो वो इनकी मृत्यु मानते हैं 1638, लेकिन अधिकतर पुस्तकों में आपको ये वाला सन इसमें सही प्रतीत होगा और यही सर्वमान्य भी है कि इनकी मृत्यु कब हुई 1627 में। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, 17 दिसंबर 1556 में जन्म और मृत्यु 1627 में। अगर हम इनके पिता की बात करें तो देखिए इनके जो पिता माने जाते हैं ये बैरम खान माने जाते हैं, बैरम खान खान खाना। तो बैरम खान वही बैरम खान जिनको जिन्होंने संरक्षण प्रदान किया था सम्राट अकबर को। ठीक है, तो इसलिए ये कहा जाता है कि अकबर के जो जिसको कहते हैं अभिभावक थे बैरम खान, उनके ये पुत्र थे। तो एक तरीके से बहुत समृद्ध थे, ये कह सकते हैं हम अब्दुल खान खाना के बारे में। देखिए महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि ये अकबर के नवरत्नों में भी इनका प्रमुख स्थान माना जाता है और ये भी कहा जाता है कि ये वीर भी वीर पुरुष भी रहे हैं और अनेकों लड़ाइयाँ इन्होंने लड़ी हैं अकबर के लिए भी। ठीक है, जीवन के अंतिम दिन तंगी में गुजरे। तो देखिए कहा यह जाता है कि जीवन के अंतिम दिन इनके तंगी में गुजरे शाहजहां और जहांगीर की के कारण। ठीक है, क्योंकि उनको क्या है बंदी बना लिया बना लिया गया था रहीम को, और जब वे वहाँ से निकले तो उसके बाद उनका जीवन बहुत ही दयनीय स्थिति में ये आखिर में हो गए थे, ये चीज़ कही जाती है। तो ये कुछ एक चीज़ें ही रहीम के जीवन के बारे में। अब हम देख लेते हैं रहीम की जो प्रमुख रचनाएं हैं या इनका जो काव्य संसार है वो किस तरीके से रहा है। देखिए एक रचनाकार की दृष्टि से रहीम का काव्य बहुत समृद्ध काव्य माना जाता है और इनकी रचनाओं की खोज देखिए सबसे पहले किसने की है, ये भरतपुर के मायाशंकर याज्ञिक ने की है। तो ये चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं, कई बार इनको पूछा जा सकता है कि इनकी जो रचनाएं हैं रहीम की, उनको सबसे पहले किसने खोजा, है ना। तो ये है भरतपुर के मायाशंकर याज्ञिक, ये नाम आपने याद रख लेना है। इनकी रचनाएं ब्रज, अवधी और खड़ी बोली तीनों में पाई जाती हैं। तो ये भी महत्वपूर्ण चीज़ है कि तीन भाषाएं इनमें प्रमुखता से देखने को मिलती हैं, खड़ी बोली, ब्रज और अवधी। और इसके साथ साथ वे अरबी और फारसी और संस्कृत के भी ज्ञाता थे। तो देखिए क्या क्या चीज़ें हैं, तीन चीज़ें तो हैं, ब्रज, अवधी और खड़ी बोली तो है ही है, लेकिन उसके अलावा अरबी, फारसी और संस्कृत के भी ये अच्छे ज्ञाता थे। इनकी जो प्रमुख महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं देखिए वो हैं आपका दोहावली, नगर शोभा, श्रृंगार सोरठा, मदनाष्टक और बरवे नायिका भेद। तो ये इनकी चार पांच कुछ एक महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। इनमें इन रचनाओं का विषय क्या है ये चीज़ अब हम विस्तार से देख लेते हैं, क्योंकि कई बार जो रचनाएं होती हैं उनके विषयों के बारे में पूछा जाता है। अगर हम बात करें देखिए सबसे पहले इनकी जो दोहावली है ये 300 छंदों की रचना है। ठीक है, कितने छंद है इसमें देखिए 300 छंद हैं। भाषा की बात करी जा, करी जाए तो ये कौन सी भाषा है देखिए ये ब्रज भाषा इसमें है। और इसमें क्या चीज़ है महत्वपूर्ण, वह है नीति के दोहे। तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है कि नीति के दोहे किसमें हैं, दोहावली में ही हैं। ठीक है, अगर हम बात करें देखिए नगर शोभा की, तो नगर शोभा में 144 छंद हैं। इसकी भाषा भी ब्रजभाषा ही है और विभिन्न जाति की स्त्रियों का इसमें वर्णन है, वो भी किसमें, दोहा छंद में। ठीक है, तो विभिन्न जातियों का वर्णन किसमें मिलता है, नगर शोभा में। और किस नगर की बात की गई है इसमें देखिए जो आपका दिल्ली का मीना बाजार है उसका वर्णन इसमें मिलता है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि किस बाजार का वर्णन है, तो मीना बाजार का वर्णन इसमें है। अलग अलग जातियां की जो स्त्रियां हैं देखिए, स्त्रियों का इन्होंने वर्णन किया है, उनकी जातियां देखिए कौन कौन सी हैं, जैसे जौहरिन हो गई, रंगरेजिन हो गई, तुर्किन हो गई, कैथिन हो गई और गुजरी। तो ये अलग अलग जातियों की स्त्रियां हैं, इनका चित्रण देखने को मिलता है हमें नगर शोभा में। तो एक बार फिर से मैं दोहरा लेता हूँ, जौहरिन, रंगरेजिन, तुर्किन, कैथिन, गुजरी इत्यादि। ये चीज़ें आपने याद रखनी है। छोटी छोटी चीज़ें हैं, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। आप देखते हैं नगर शोभा से ही यूजीसी नेट की परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था। ठीक है, तो आगे है देखिए इनकी जो महत्वपूर्ण रचना है वो है श्रृंगार सोरठा। तो इसमें छह छंद ब्रजभाषा के हैं, छह छंद में है ये देखिए ब्रजभाषा में है। और इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ है श्रृंगार वर्णन, और तो ये श्रृंगार सोरठा, तो श्रृंगार से ही पता चल रहा है, है ना, तो इसलिए इसको भी आपने ज़्यादा मुश्किल नहीं समझना है, ये इजी है कि श्रृंगार से ही श्रृंगार वर्णन है इसमें। मदनाष्टक है देखिए अगली महत्वपूर्ण इनकी रचना, इसमें आठ छंद हैं और ये खड़ी बोली में है, भाषा इसकी क्या है, खड़ी बोली है, और इसमें कृष्ण की रासलीला का वर्णन है। ठीक है, मदन प्लस अष्टक, इस तरीके से आपने याद रखना है। तो मदन किसका नाम है देखिए, ये है आपका श्री कृष्ण का ही। ठीक है, मदन गोपाल।
इसके आधार पर आप याद रख सकते हैं कि इसमें रासलीला का वर्णन है। बात करी जाए अगर बरवे नायिका भेद की, तो इसमें देखिए अवधी भाषा में नायिका भेद का निरूपण हुआ है। तो कहा यह जाता है कि इसी से प्रभावित होकर जो आपके तुलसीदास थे उन्होंने बरवे नायिका लिखा है। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण रचना है किसकी, रहीम की। और रहीम के जो अच्छे दोस्त माने जाते हैं तुलसीदास, तभी ये इनसे प्रभावित भी हुए थे। क्लियर है? तो ये इनकी महत्वपूर्ण जो रचनाएं थी, उनकी विषय वस्तु क्या है, उनकी भाषा क्या है और उनमें कितने छंद हैं और किस छंदों में वो लिखी गई है, कौन कौन सी रचना, ये चीज़ें मैंने आपको बता दी। इनको आपने एक बार याद ज़रूर कर लेना है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नहीं तो आपको इसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। चलिए अगला हम देख लेते हैं कि जो रहीम का काव्य संसार है उसकी अन्य जो रचनाएं हैं, अन्य जो चीज़ें हैं इनके काव्य में, वो देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये कहते हैं कि रहीम कृत खैट कौतुकम जातकम एक ज्योतिष ग्रंथ है। यह फारसी और संस्कृत मिश्रित हिंदी भाषा में है। तो देखिए इन्होंने ज्योतिष ग्रंथ भी लिखा है। ज्योतिष ग्रंथ का नाम है खेट कौतुकम जातकम। क्लियर है? तो इसमें देखिए इन्होंने क्या किया है, ये जो रचना है इनकी, ये किस भाषा में है, फारसी और संस्कृत मिश्रित हिंदी भाषा में है। ठीक है, इसमें ये कहते हैं कि मनुष्य जीवन पर ग्रह और नक्षत्रों के क्या प्रभाव पड़ते हैं, ये इसका संक्षिप्त चित्रण देखने को मिलता है। ठीक है, खैट कौतुकम जातकम में, है ना, ये इनका कैसा ग्रंथ है, ज्योतिष ग्रंथ है। ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। आगे ये कहते हैं कि संस्कृत कवियों के अनुकरण पर ही रहीम ने संस्कृत में प्रार्थना परक छंद लिखे हैं, जो रहीम काव्य के नाम से जाने जाते हैं। तो ये इनकी रचनाओं के अलावा कुछ अन्य चीज़ें इन्होंने ज्योतिष ग्रंथ लिखा, ठीक है, फिर संस्कृत कवियों के अनुकरण पर इन्होंने प्रार्थना परक छंद लिखे, जिसका नाम क्या दिया इन्होंने, रहीम काव्य। देखिए इसके अलावा जो बाबरनामा लिखी गई है चगताई तुर्की में, उसका भी इन्होंने फारसी भाषा में अनुवाद किया है। ठीक है, हो सकता है आपको इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किसने किया, तो वो भी किसने किया था, आपके रहीम खान खाना ने। ठीक है, तो ये थी महत्वपूर्ण चीज़ें रहीम के बारे में कि रहीम की रचनाएं कौन-कौन सी थी, उनकी रचनाओं का जो विषय क्या था। अब हम देख लेते हैं कि रहीम के संबंध में अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग मत क्या दिए हैं। सबसे पहले जो सबसे बड़े आलोचक माने जाते हैं हिंदी साहित्य में आचार्य रामचंद्र शुक्ल, वो क्या कहते हैं, तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल इनके संबंध में कहते हैं कि भाषा पर तुलसी का सा ही अधिकार हम रहीम का भी पाते हैं। तो देखिए इनकी भाषा को लेकर बहुत ज़्यादा बातें होती हैं, अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग चीज़ें कही हैं, अलग-अलग कथन कहे हैं। तो भाषा पर देखिए जैसे इनकी प्रमुख जो भाषा मानी जाती है अरबी, फारसी, संस्कृत, ये इसके अच्छे ज्ञाता थे। लेकिन इसके अलावा आप देखते हैं अवधि, ब्रज और खड़ी बोली पर भी उनका ज़बरदस्त अधिकार था। तो इसलिए शुक्ल ने कहा कि भाषा पर तुलसी का सा ही अधिकार हम रहीम का भी पाते हैं। दूसरी चीज़ शुक्ल ये कहते हैं कि रहीम का हृदय द्रवीभूत होने के लिए कल्पना की उड़ान की अपेक्षा नहीं रखता था। वह संसार के सच्चे और प्रत्यक्ष व्यवहारों में ही द्रवीभूत होने के लिए पर्याप्त स्वरूप पा जाता था। तो ये चीज़ भी कौन कहते हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं कि हमें कल्पनाओं में उड़ने की ज़रूरत नहीं है, संसार के सच्चे और प्रत्यक्ष व्यवहारों में ही द्रवीभूत होने के लिए पर्याप्त स्वरूप पा जाता था। ठीक है, नेक्स्ट देखिए आगे ये कहते हैं शुक्ल जी ही कि Rahim ke dohe वृंद और गिरधर के पद्यों में के समान कोरी नीति के पद्य नहीं हैं। हालांकि इन्होंने नीति के पद लिखे, ये कहते हैं कि वो कोरी नीति के ही पद नहीं हैं, उनमें मार्मिकता है, उनके भीतर से एक सच्चा हृदय झांक रहा है कि उनके दिल में जो चीज़ है वही चीज़ बाहर भी झांक रही है। ये चीज़ कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रहीम के बारे में। तो ये रहीम के बारे में शुक्ल के तीन महत्वपूर्ण कथन हैं, हो सकता है परीक्षा में पूछा जाए, आप चाहें तो इनको भी अपनी डायरी में, अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं। इसके अलावा अन्य विद्वानों ने भी अलग अलग चीज़ें इनके संबंध में कही हैं। देखिए तो जो सबसे पहले इसमें डॉक्टर बच्चन सिंह का नाम आता है, देखिए वो क्या कहते हैं। बच्चन सिंह ये कहते हैं कि रहीम न तो जायसी की तरह सूफी थे, न रसखान की तरह वैष्णव संप्रदाय में दीक्षित। हालांकि हमने इससे पहले देखिए पढ़ा ये था कि जो रसखान थे ये संप्रदाय निरपेक्ष थे, लेकिन डॉक्टर बच्चन सिंह यहाँ पर क्या कह रहे हैं, देखिए ये कह रहे हैं कि रहीम न तो जायसी की तरह सूफी थे और न रसखान की तरह वैष्णव संप्रदाय में दीक्षित थे, पर भारतीय संस्कृति के प्रति उन्हें गहरा अनुराग था। ये चीज़ मानते हैं डॉक्टर बच्चन सिंह। ठीक है ना। रसखान के जो गुरु थे वो कौन थे? ये थे आपके गोसाई विट्ठलनाथ। इसलिए इन्होंने कहा कि ये किसमें दीक्षित थे? वैष्णव संप्रदाय में। ठीक है, लेकिन बाद में जो आपके रसखान थे वो संप्रदाय निरपेक्ष कवि हो गए थे, उन्होंने स्वतंत्र होकर रचनाएं रची थी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए भक्तिकाल का वैविध्य कई दृष्टियों से रहीम के कृतित्व से पूरा होता है। देखिए भक्तिकाल का ये कहते हैं कि जो विविधता है वो किससे पूरी होती है? रहीम के कृतित्व से पूरी होती है। ये कौन मानते हैं ये बात? ये मानते हैं डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी, जो हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास इन्होंने रचना, इनका जो प्रमुख ग्रंथ है उसमें ये लिखते हैं कि भक्तिकाल का जो वैविध्य है वो किसने पूरा किया, कि रहीम की जो कृतित्व से पूरा होता है। आगे देखिए रामस्वरूप चतुर्वेदी जी कहते हैं कि रहीम की शब्दावली में उनके दोहों में सुई की विनम्र वेधकता है, तरवारी की तीव्र आक्रामकता नहीं। तो ये वाली पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण है इनकी कि ये चीज़ किसने कही है कि सुई की विनम्र वेधकता है लेकिन तरवारी की तरह आक्रामकता नहीं है। किसमें?
Rahim ke dohon में। तो ये बात मानते हैं रामस्वरूप चतुर्वेदी जी। ये थे प्रमुख विद्वानों के अलग अलग मत और जो आपके रहीम हैं उनके संबंध में पूरी चीज़ें, उनकी प्रमुख रचनाएं कौन सी थी, उनकी रचनाओं की विषय वस्तु क्या है, उनका जन्म कब हुआ था, उनके पिता कौन थे और वे हिंदी जो आपका अकबरी दरबारी काव्य है उसके अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा जो अन्य काव्य है वो भी मैंने आपके बीच में रख दिया है। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको इस लेक्चर से कहीं कुछ डाउट्स लग रहे हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर वो चीज़ें बता सकते हैं ताकि और लोगों तक भी अच्छे तरीके से जानकारी पहुंच सके। आप चाहें तो और क्लैरिफाई करने के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, वहां पर आप अपने विचार साझा कर सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।